अच्छा बच्चों, ये बताओ, क्या कभी आपने अपने मन के ऊपर कोई बोझ महसूस किया है?
Yes sir.
अच्छा बताओ कैसे?
सर, एक बार मैंने अपनी छोटी बहन को धक्का देकर गिरा दिया था और घर में किसी को भी नहीं बताया था कि मैंने धक्का दिया था। इसका मेरे मन पर बहुत बड़ा बोझ रहा।
हाँ सर, मैं भी कभी कभी जब अपने मम्मी पापा से झूठ बोलती हूँ तो मेरे मन पे बहुत बोझ रहता है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। हाँ सर, मेरे साथ भी कुछ कुछ ऐसा ही होता है।
बच्चों, आज हम हैप्पीनेस कहानी सुनने वाले हैं और आज की हमारी हैप्पीनेस कहानी का नाम भी है मन का बोझ। आइए देखते हैं हमारी हैप्पीनेस कहानी में किस तरह के बोझ की बात की गई है। क्या आप सभी तैयार हैं आज की हैप्पीनेस कहानी सुनने के लिए?
Yes sir.
Yes sir.
हैप्पीनेस कहानी मन का बोझ। एक दिन सौम्या की मम्मी के सर पर चोट लग गई। उस समय उसके पापा भी घर पर नहीं थे। सौम्या अपने पड़ोस के अंकल के यहाँ गई और उनसे मदद मांगी। उन्होंने आकर सौम्या की मम्मी की मरहम पट्टी कर दी। कुछ दिन यूँ ही बीत गए। एक दिन सौम्या ने पापा से कहा, पापा, आप जानते हैं उस दिन मम्मी के सिर पर चोट कैसे लगी? हाँ बेटा, आपकी मम्मी ने बताया था कि वह फिसल गई थी, जिसके कारण उनके सर पर चोट लग गई थी। पापा के ऐसा कहने पर सौम्या ने कहा, नहीं पापा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। मैं अपने लकड़ी वाले बैट से खेल रही थी, उसी से उन्हें लग गई थी और इसी कारण मम्मी के सिर पर बहुत चोट लगी थी। ये बात बताने के बाद सौम्या के चेहरे पर ऐसा भाव था जैसे उसने अपना कोई बहुत बड़ा बोझ उतार लिया हो। अब पापा का ध्यान गया कि उस घटना के बाद से ही सौम्या ने घर में बैट से खेलना बंद कर दिया था। प्यारे बच्चों, ये थी आज की हमारी हैप्पीनेस कहानी मन का बोझ। अब सौम्या के मन पर किस तरह का बोझ था?
सर, सौम्या ने सच्ची बात पापा को नहीं बताई थी और इसी बात का उसके मन पर बोझ था।
अच्छा ये बताओ, क्या सौम्या ने ये बात छुपाकर अच्छा किया था?
जी नहीं सर, सौम्या को तभी बता देना चाहिए था कि मेरी वजह से मम्मी के सिर पर चोट लगी है।
अच्छा सच में बताओ, क्या आप सौम्या की जगह होते तो आप सौम्या के जैसा करते या फिर आप सच्ची बात बता देते?
सर, मैं भी सौम्या की जगह होती तो मैं भी सौम्या की ही तरह करती, मुझे भी पापा को बताने में थोड़ा सा डर लगता।
अच्छा ये बताओ, सौम्या ने जब ये बात अपने पापा को बताई तो उसे कैसा महसूस हुआ?
सर, सौम्या को बहुत अच्छा लगा था, ऐसे लग रहा था जैसे सौम्या के मन का बोझ उतर गया हो।
क्या आप भी अपने मम्मी पापा से सौम्या की तरह अपनी कोई बात छिपाते हो?
हाँ सर कभी कभी छिपानी पड़ती है।
हाँ सर, मैं भी कभी कभी बहुत सारी बातें छिपा लेता हूँ। Yes sir.
अच्छा क्या आज की कहानी सुनने के बाद आप फिर भी अपने मम्मी पापा से कोई बात छुपाओगे?
नहीं सर, हम कोशिश करेंगे कि हम बात ना छुपाएँ।
नहीं सर, अब से मैं बिल्कुल भी कोई बात नहीं छुपाऊंगा। हाँ सर, क्योंकि बात छुपाने के बाद कुछ दिन के बाद तो उनको पता लग ही जाता है, तो क्यों ना उसी समय बता दिया जाए।
जी हाँ प्यारे बच्चों, अगर हम कोई बात छुपाते हैं तो कुछ दिनों के बाद तो वो सबको पता लग ही जाती है। जैसे कि सौम्या ने बात छुपाई और कुछ दिनों के बाद उसने खुद ही अपने पापा के सामने बता दी या किसी और के बहाने से भी पता लग जाती। इसीलिए हमें अपने परिवार के सदस्यों से कोई भी बात नहीं छुपानी चाहिए और अगर गलती हो जाती है तो अपनी गलती को मान लेना चाहिए।
हाँ सर, लेकिन जब हम बात छुपाते हैं तो इस डर से छुपाते हैं कि हमें डांट ना पड़े या मम्मी पापा हमारे ऊपर गुस्सा ना करें।
हाँ सर, मम्मी पापा की डांट की वजह से छुपानी पड़ती है।
लेकिन जब बहुत दिनों के बाद आपकी बात सामने आ जाती है तब भी तो आपको डांट खानी पड़ती है। इसीलिए अगर गलती हो जाती है तो हमें उसी समय बता देना चाहिए और अपनी गलती को मान लेना चाहिए।
यस सर, हमें बात समझ में आ गई है।
Yes sir.
Yes sir.
प्यारे बच्चों, आज की हैप्पीनेस कहानी मन का बोझ अपने परिवार के सदस्यों के साथ जरूर साझा करें। आज की कक्षा में बस इतना ही। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
Thank you sir.